किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपके लिए धान की ऐसी तीन उन्नतशील पैदावार देने वाली वैरायटी लेकर आए हैं, जिनकी रोपाई यदि आप इस वर्ष करते हैं तो हर वर्ष के मुकाबले में आप धान की फसल से बहुत ही शानदार और बहुत ही ज़्यादा उत्पादन ले पाएंगे। किसान भाइयों, आपको इन तीनों ही वैरायटियों के बारे में, इनकी रोपाई कब की जाती है, बीज की मात्रा कितनी लेनी होगी, इसमें आपको कितनी सिंचाई करनी पड़ेगी और किसान भाइयों कुल मिलाकर यह तीनों ही वैरायटी हमें कितना उत्पादन निकाल करके देती है, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। आप वीडियो को पूरा देखिएगा और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस अवश्य कर लीजिएगा, जिससे कि हमारे आने वाले सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। तो किसान भाइयों, शुरू करते हैं इन तीनों ही वैरायटियों के बारे में। वैसे तो मार्केट में बहुत सी ऐसी हाइब्रिड वैरायटी आपको मिल जाएगी जो कि आपको बहुत ही अच्छी पैदावार निकाल करके देती है, लेकिन हम उन सभी में से छांट करके तीन ऐसी उत्तम और अच्छा ज़्यादा उत्पादन देने वाली वैरायटी लेकर आए हैं, जिनकी रोपाई करने से आपको अधिक से अधिक मुनाफा हो सकेगा। तो किसान भाइयों, नंबर तीन पर जो हमने धान की वैरायटी रखी है, इस वैरायटी का नाम है पूसा ग्यारह इक्कीस। यह बहुत ही प्रचलित और बहुत ही अच्छी पैदावार देने वाली धान की वैरायटी है। आप इसकी रोपाई 15 जून से लेकर 15 जुलाई तक कर सकते हो। आप इसकी पौध तैयार करते हैं तो आपको इसमें पाँच किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से बीज की मात्रा लेनी होगी। किसान भाइयों, यदि इसके पकने की समय अवधि की बात करें तो यह वैरायटी मात्र 135 से लेकर 140 दिन में पक करके तैयार हो जाती है। किसान भाइयों, इस वैरायटी में रोग काफ़ी कम देखे जाती है और बहुत ही कम खर्च में यह वैरायटी पक करके तैयार हो जाती है। आपको इसमें समय समय पर इसके समय अनुसार, यानी कि आपको इस वैरायटी को देख करके सिंचाई करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि दो सिंचाई करनी है, चार करनी है, छः करनी है। आपको समय समय पर धान की वैरायटी को देख करके इसमें सिंचाई करने की आवश्यकता आपको पड़ती है। यदि इसके कुल उत्पादन की बात की जाए तो आप पूसा ग्यारह इक्कीस धान की वैरायटी से 24 क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल सकते हैं। नंबर दो पर जो हमने धान की वैरायटी रखी है, इस वैरायटी का नाम है पूसा पंद्रह जीरो नौ। यह वैरायटी भी बहुत ज़्यादा प्रचलित है और बहुत बड़े पैमाने पर पूसा पंद्रह जीरो नौ धान की वैरायटी की रोपाई की जाती है। किसान भाइयों, आप इसकी रोपाई 25 जून से लेकर 25 जुलाई तक कर सकते हो। और यदि आप यदि इसकी बीज की मात्रा की बात करें तो आपको इसमें 6 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से बीज की मात्रा लेनी पड़ेगी। किसान भाइयों, इस वैरायटी में हल्के फुल्के रोग देखे जाते हैं। आप यदि इसकी शुरुआत में रोकथाम कर लेते हैं तो आपको अंत तक इसमें कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा। इस वैरायटी की कुछ खासियत की बात करें तो इस वैरायटी का दाना मोटा होता है, फुटाव काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, फुटाव अच्छा होता है और दाने में चमक भी होती है। किसान भाइयों, यदि इसके कुल उत्पादन की बात करें तो यह वैरायटी 28 से लेकर 30 क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल करके देती है। नंबर एक पर जो हमने धान की वैरायटी रखी है, यह बहुत ही उत्तम और बहुत ही ज़्यादा पैदावार देने वाली धान की वैरायटी है। इस वैरायटी का नाम है एराइज चौंसठ चवालीस गोल्ड। किसान भाइयों, आप इसकी रोपाई 15 जून से लेकर 20 जुलाई तक कर सकते हो। आपको 6 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको इसमें बीज की मात्रा लेनी होगी। यदि इसके पकने की समय अवधि की बात करें तो यह वैरायटी 130 से लेकर 135 दिन में पक करके तैयार हो जाती है। किसान भाइयों, आपको इसमें हल्दी रोग देखने को मिलेगा। इसके लिए भी आपको शुरुआत में ही रोकथाम करनी पड़ेगी और शुरुआत में यदि आप इसकी रोकथाम कर देते हो तो अंत तक आपको इसमें कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा। यदि इसके कुल उत्पादन की बात की जाए तो किसान भाइयों, आप एराई चौंसठ चवालीस गोल्ड धान की वैरायटी से 35 क्विंटल से लेकर 40 क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल सकते हो। यदि इसमें कुछ खासियत की बात करें तो इस वैरायटी में फुटाव काफ़ी अच्छा होता है और किसान भाइयों, कम पानी में यह वैरायटी पक करके तैयार हो जाती है, यानी कि आपको इसमें ज़्यादा सिंचाई करने की आवश्यकता नहीं पड़ती। इस वैरायटी में किसान भाइयों, चावल जो होते हैं वह भी खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है और यही कारण है किसान भाई इसकी रोपाई बड़े पैमाने पर करते हैं। किसान भाइयों, यह वैरायटी भी कम खर्च में बहुत ही अच्छी पैदावार आपको निकाल करके देती है। तो किसान भाइयों, ये थी तीन धान की सबसे उत्तम और सबसे अच्छी वैरायटी। आपको इन तीनों में से जो भी अच्छी लगी हो आप उसकी बुआई करके अपनी धान की फसल से इस वर्ष बहुत ही अच्छी पैदावार ले सकते हो। तो किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलता है कि नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।